ये हमारे सामने लगी हुई है होंडा की दो मोस्ट पॉपुलर गाड़ी जो कि है आपको S P one twenty five and S P one sixty. तो इसको तो लुक एंड इसके नीचे में ये कॉल दिया गया है जो कि मेटल का है, देख सकते हो वन सिक्सटी का काफ़ी अच्छा एंड एंड इसके राइट तरफ में ये इंजन को किल ऑफ करने के लिए यहीं से स्विच दिया गया, बट इसमें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग। तो फ्रेंड कैसे हो आप लोग सब, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। मैं हूँ Amit Pradhan and welcome to Pradhan blog. तो फ्रेंड आज का वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को या मेरे बहुत से दोस्तों को थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि S P one sixty and S P one twenty five में क्या क्या डिफरेंसेस है एंड क्या क्या चेंज किया गया उसमें। तो चलो आज आपको वही दिखाते हैं क्योंकि शोरूम अभी ऐसे खाली खाली है, कोई कस्टमर है नहीं। तो चलो आपको दिखाते हैं S P one sixty and S P one twenty five में क्या डिफरेंस है। कोशिश करूंगा कि आपको जितना भी हो सके उसके बारे में बता पाऊँ, उसका कितना मतलब गाड़ी का ऑन रोड प्राइस पड़ रहा है रांची में। तो चलो वेट एंड वॉच एंड जोहार झारखंड। फाइनली हमारे सामने लगी हुई है होंडा की दो मोस्ट पॉपुलर गाड़ी जो कि है आपको S P one twenty five and S P one sixty. तो इसको होंडा ने वन सिक्सटी को निकाला है अपने वन सिक्सटी के सेगमेंट में, वो देख सकते हो आप सामने में लगी हुई है। एंड चलो बात करते हैं इसके सामने की लुक की। तो सामने का लुक आपको लगभग सेम ही मिलेगा। फ्रंट में आप देख सकते हो कि इसका वाइज़र आपको लगभग दूर से देखोगे तो वन ट्वेंटी फाइव से वन सिक्सटी का लगभग सेम ही है। एंड सामने में आपको होंडा का ये स्टिकरिंग आएगा जो कि आपको वन ट्वेंटी फाइव में भी आता है, तो चेंज आपको ज़्यादा आपको दिखेगा नहीं। एंड लाइट की बात करूँ तो लाइट आपको फुल एल ई डी है, दोनों में ही आपको लाइट आपको एल ई डी ही आ रही है। एंड चलो बात करूँ इसकी शॉकर की, तो फ्रंट शॉकर इसका आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही आता है, दोनों में देख सकते हो आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही है। एंड बात करूँ ऐसे ही ये ड्रम हमारे सामने खड़ी है वन ट्वेंटी फाइव की, तो इसका डिस्क आता है जो कि फ्रंट में इसको आपको डिस्क मिलेगा, बैक में इसका कोई डिस्क नहीं रहता है वन ट्वेंटी फाइव में। एंड बात करूँ आपको वन सिक्सटी की, तो इसकी दो सेगमेंट को किया गया है, एक आपको single disc and dual disc. ऐसे ये सिंगल चैनल ए बी एस ही आती है, फ्रंट में इसका आपको सिंगल चैनल ए बी एस आएगा एंड ए बी एस के साथ आएगा। इन दो गाड़ियों को अगर आप साइड से कंपेयर करें तो इसका जो ये आपको साइड से दिया गया है टंकी के पास, इसका डिज़ाइन आपको लगभग सेम ही आएगा। ऐसे ये ब्लैक कलर में है जिसमें आपको स्टिकर वाइट कलर का मिलता है। एंड ये गाड़ी जो वन ट्वेंटी फाइव आप देख रहे हो, इसके भी साइड में जो कॉल लगा हुआ है ये देखो, इसका भी आपको लगभग सेम ही है। सामने में आपको होंडा का ये थ्री डी एम्बलम आता है एंड वही चीज़ आपको सेम टू सेम आपको वन सिक्सटी में भी दिखेगा कि आपको यहाँ पे भी होंडा का आपको एम्बलम दिखता है थ्री डी में। एंड बात करो इसकी साइड लुक की, तो आपको साइड से दिखाऊँ वन सिक्सटी का, तो ये देखो साइड से इसका आप देख सकते हो लुक। एंड इसके नीचे में ये कॉल दिया गया है जो कि मेटल का है एंड काफ़ी अच्छा ये आपको इंजन से प्रोटेक्ट करने के लिए दिया गया। हाँ, बट वन ट्वेंटी फाइव में वो चीज़ नहीं है, तो ये आपको थोड़ा सा डिफरेंसेस दिखेगा। एंड बात करो इसकी ब्रेकिंग की, तो ब्रेकिंग आपको सिंगल चैनल ए बी एस ही आता है आपको वन सिक्सटी में, एंड इसमें आपको नॉर्मल सा ही डिस्क आएगा वन ट्वेंटी फाइव में। एंड चलो बात करो यहाँ पे किक आपको दिया गया है राइट तरफ में, एंड यहीं पे आपको इंजन आप देख सकते हो वन सिक्सटी का।
काफ़ी अच्छा एंड काफ़ी हेवी है। तो इसका इंजन आपको बहुत ही बेटर है। एंड बात करूँ यहाँ पे देख सकते हो आप ऊपर में एसपी का ये जो लोगो दिख रहा है वो है। एंड थोड़ा सा ऊपर जाते हो तो एस पी वन सिक्सटी का ये आपको स्टिकर मिलेगा। थर्टी फाइव में भी देख सकते हो कि यहाँ पे आपको साइड में आपको मिल जाता है, स्टिकरिंग में लिखा हुआ है S P one twenty five. And चलो बात करता हूँ इसके साइड के साइलेंसर की। तो ये देखो साइलेंस साइलेंसर का लुक आप देख सकते हो, एक बार मैं साइड से दिखा दूँ अच्छे से। ये देखो, तो इसके ऊपर में मेटल का ये कवर दिया गया है जो कि आपको प्रोटेक्ट करता है कि आपके मतलब पीछे बैठने वालों को आपको यहाँ पे साइलेंसर में गर्म हो जाने के बाद वो सब पैर और हो सकता है मे भी चिपके, वो नहीं होगा।
तो S P one twenty five को भी आप देख सकते हो पीछे से इसका साइलेंसर काफ़ी छोटा सा दिया गया है, क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव की है तो ज़्यादा इसको मतलब जनरेट करने के लिए जो बोल सकते हो वो चीज़ के लिए ये काफ़ी छोटा है एस पी वन सिक्सटी के मुकाबले में बोल सकते हो। एंड इसके ऊपर में भी वही मेटल का आपको दिया गया ये कवर। तो एंड बात करूँ इसकी बैक की सस्पेंशन की, वन सिक्सटी की अगर मैं बात करूँ तो इसको मोनोशॉक सस्पेंशन ही इसमें लगा हुआ है वन सिक्सटी का। ऐसे सेगमेंट होंडा की जितनी भी गाड़ी आती है लगभग सब में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन लगा हुआ दिखेगा। एंड बात करूँ वन ट्वेंटी फाइव की तो ये आपको हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंशन दिया गया है बैक में। एंड आप चेकआउट कर सकते हो अपने किसी भी नज़दीकी डीलर में जाके। ऐसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जितना दिखा पाऊँ। एंड चलो बात करता हूँ इसके पीछे की लुक की थोड़ी दिखाऊँ तो लुक का इसका टेल लैम्प देख सकते हो आप, बैक का काफ़ी मतलब साफ दिया गया है। ये एम साइज़ में बोल सकते हो, होंडा के एच बोल सकते हो, एम नहीं तो होंडा की एच साइज़ में ये दिया गया है इसका बैक का लाइट। एंड वहीं बात करूँ मैं वन ट्वेंटी फाइव की तो वन ट्वेंटी फाइव का बैक से मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इसका टेल लैम्प आप देख सकते हो कि आपको हाइलोजन ही आएगा दोनों में। पीछे की गैब्रियल की बात की जाए तो गैब्रियल आप देख सकते हो कि आपको लगभग one twenty five and one sixty का लगभग सेम ही रखा गया है गैब्रियल को। तो ये थोड़ा सा नोकीला कर दिया है एंड इसे हल्का सा राउंड करके इसे बैक कर दिया। तो राइट तरफ से भी लुक की बात की जाए तो राइट तरफ से आप वन सिक्सटी के लुक को देख सकते हो कि लगभग आपको लेफ्ट एंड राइट लगभग हर गाड़ियों के लगभग सेम ही रहता है। तो देख सकते हो राइट में ट्वेंटी फाइव का लुक देख सकते हो, तो काफ़ी अच्छा है ये गाड़ी। एंड गियर की बात की जाए भाई तो गियर दोनों में पांच आते हैं। आपको फ्रंट में आपको एक गियर वन सिक्सटी में आगे करके बाकी का सब पीछे करने के लिए, बट इसका गियर का डिज़ाइन को स्पॉटी करने के लिए छोटा कर दिया गया है। एंड वन ट्वेंटी फाइव में वो चीज़ नहीं है, वन ट्वेंटी फाइव में भी पाँच गियर है, बट इसमें आपको इसका जो गियर लगाने का वो आपको नॉर्मली रखा गया है ताकि इसको हर तरह के लोग इसे चला पाए। इसे मध्यम वर्ग बोल सकते हो या कुछ। इसकी सीट की लंबाई का भी बारे में आपको कुछ बता दूं कि सीट की लंबाई आपको ज़्यादा इसका फ़र्क नहीं आता है, क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव की अगर बात की जाए तो इसका सीट का लंबाई आपको सेवन नाइन्टी एम एम का आता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। दो दो राइडिंग करने वालों के लिए काफ़ी कंफर्टेबल हो सकता है। एंड बात करूँ वन सिक्सटी की तो ज़्यादा फ़र्क नहीं आता, ये सेवेंटी सिक्स एम एम का ये आपका सीट का लेवल आता है, तो मतलब छः एम एम का है तो ज़्यादा मतलब मैटर नहीं करेगा। एंड चलो थोड़ा सा जानकारी आपको दे दूँ इसकी टंकी के बारे में, तो आपको वन ट्वेंटी फाइव का टंकी आपको आएगा, फ्यूल टैंक आपको आता है इलेवन पॉइंट टू लीटर का आपको आएगा। बट अगर आप बात करो इसकी तो ये वन सिक्सटी का आपको बारह लीटर का आपको टंकी आएगा।
तो फ्रंट से इसका लुक देख सकते हो आप वन सिक्सटी का, कि लेफ्ट में आपको देख सकते हो कि ये अप्स एंड डाउन करने के लिए लाइट दिया गया है, ये आपको टर्न के लिए दिया गया, टर्न करने के लिए लाइट के लिए ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आपको दिया गया हॉर्न एंड यहीं से आप पासिंग के लिए स्विचेस दिया गया है। एंड बात करो इसकी राइट, तो यहाँ पे आपको यह इंजन का आपको ये स्विच दिया गया है एंड यहाँ हैजर्ड जो कि चारों इंडिकेटर इंडिकेटर है वो चीज़ में आजकल होंडा अपनी हर गाड़ियों में ला रहा है। एंड स्टार्टिंग करने के लिए यहीं से एंड सामने से फ्रंट का लुक देखो। एंड वन सिक्सटी के बाद अगर मैं वन ट्वेंटी फाइव का फ्रंट लुक को दिखाऊं अगर सीट के पास से, तो आपको फ्रंट लुक कुछ इस तरह का दिखता है। एंड इसके राइट तरफ में ये इंजन को किल ऑफ करने के लिए यहीं से स्विच दिया गया, बट इसमें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग ये कर दिया गया कि इसी से इंजन ऑफ भी होता है एंड ऑन भी, आप स्टार्ट भी इसी से कर सकते हो, तो वो है। एंड अभी चाबी तो दोनों गाड़ियों की नहीं है प्रेजेंट में, क्योंकि दोनों में बैटरी नहीं लगा हुआ था, तो मजबूरी में मैंने ऐसे बनाया। एंड यहीं से आपको साइड में आपको दिया गया पासिंग के लिए एंड स्विच है। एंड यहाँ पे इसका थोड़ा सा पास करने के लिए वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग दिया, अप करने के लिए ये है, डाउन करने के लिए एंड पासिंग के लिए इसी को स्विच करना है, तो वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इसमें दिखेगा। तो देखो दोनों को एक बार दिखा दूँ कि सामने से ये पीछे से मतलब बोल सकते हो कि लुक आपको कुछ इस तरीके का दिखता है। तो आपको वन ट्वेंटी फाइव की अगर कलर की बात की जाए तो कलर इसमें पांच ऑप्शन आते हैं, जो कि आपको एक आता है P S blue colour, second आता है आपको रेड, थर्ड आता है आपको ग्रे, फोर्थ आता है आपको ब्लैक एंड आपको आ जाता है एक आपको ब्लू आता है जो कि मैट में आपको कलर आता है। तो आपको पांच कलर आपको S P one twenty five में मिलते हैं। बट अगर बात करूँ वन सिक्सटी की, तो वन सिक्सटी में आपको एक कलर थोड़ा बढ़ के मिलता है, जो कि आपको छः कलर हो जाता है। तो वन सिक्सटी में आपको मिलता है ब्लैक कलर का जो कि सामने में मौजूद है, एंड आपको आता है एक मैट में ब्लू आता है, एक थोड़ा लाइट ब्लू आएगा, एक आपको रेड आएगा और एक आपको ग्रे आता है जो कि मैट में ग्रे आएगा, और एक आपको आता है एंड एक आएगा आपको डीप ग्राउंड ग्रे करके। तो छः कलर आपको आ जाएंगे इस दोनों गाड़ियों के। तो सबसे फाइनली जो भी सवाल आते हैं वो है ज़्यादा इसके माइलेज का, दोनों गाड़ियों का कि कितना माइलेज कंपेयर करता है। तो दोनों गाड़ियों के comparison में बोले तो वन सिक्सटी का माइलेज आपको अभी दे रहा है लगभग आपको पैंतालीस से पचास नॉर्मली देता है, बट ऐसे पचास पचपन तक ये जाता है ये गाड़ी। तो माइलेज के मामले में बोल सकते हो कि आपको वन सिक्सटी के टक्कर में आपको होंडा की ये S P one sixty बहुत बेटर दे रही है माइलेज के मामले में। एंड वन ट्वेंटी फाइव की बात की जाए S P one twenty five का, तो इसका माइलेज अगर आपको कंपेयर करते हो तो आपको पैंसठ से सत्तर ये माइलेज आपको कस्टमर का फीडबैक है, ना कि हमारा है, तो कस्टमर के फीडबैक से। एंड इसके डिजिटल मीटर में भी शो करता है कि कितना आपको ये रिसेंटली माइलेज दे रहा है, तो वो चीज़ है। तो आपको पैंसठ सत्तर ये माइलेज आपको गाड़ी आराम से दे रही है। तो I hope कि मैंने कोशिश की है कि आपको जितना दिखा पाऊँ, जितना समझा पाऊँ, एंड बस यही बोल सकते हैं कि I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे। तो चलो मिलते फिर किसी अनदर वीडियो पे। तो फाइनली यही था हमारा S P one sixty and Honda की वन ट्वेंटी फाइव S P. तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे, एंड प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like comment share and भाई को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तब तक के लिए मिलते हैं किसी अनदर वीडियो में, एंड बस यही कहेंगे, जोहार झारखंड, लव you, bye.